हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ ही रैंक पुशिंग के एपिसोड नंबर सैंतालीस होने वाला है। तो जैसा कि इस टाइम पे मेरा करंट रैंकिंग और स्कोर देखोगे यार तो अड़तीस हज़ार स्कोर हो गया है मेरा और करंट रैंकिंग सात सौ दस का है। अब इससे आगे अभी मैं और भी थोड़े थोड़े पुश कर रहा हूँ यार, थोड़ा थोड़ा नहीं बहुत ही ज़्यादा पुश कर रहा हूँ। करंट रैंकिंग मेरा दिन ब दिन नीचे आते जा रहा है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि मैं कितना ज़्यादा भी खेल रहा हूँ। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है। ये मेरा दिन का पहला मैच है जिसको मैं सोलो में खेल रहा था, मतलब डेली मिशन वाला मैच है समझ लो। अब यहाँ पर देखो मैं ब्लू जोन में लैंड करने वाला था और अभी भी कैबिन में मतलब प्लेन में बीस बंदे के आसपास है, मतलब ब्लू जोन में काफ़ी ज़्यादा बंदे आने वाले हैं, कम से कम सात आठ बंदे तो आएंगे ही आएंगे ऐसा मेरे को लग रहा था। तो अपन लोग थोड़ा सा सेफ खेलने का ट्राई करेंगे। हालांकि हम ब्लू जोन में जा रहे हैं मतलब रश करने के लिए जा रहे हैं समझ लो, लेकिन रश भी हम थोड़ा दिमाग लगा कर करेंगे यार। ऐसा नहीं है मतलब बंदा दिखा नहीं कि डायरेक्ट उस पर रश ही कर दिया और जाकर मर गए, तो ऐसा सीन में गंदा माइनस लगता है, तो थोड़ा बहुत दिमाग लगाकर भी खेलना पड़ता है। अब यहाँ पर देखो स्कैनर में मेरे को तीन चार बंदे दिख रहे थे, मतलब जो अभी भी मतलब ऊपर ही है समझ लो, उन लोगों के पास फेलको नहीं है तो मेरे पास फेलको है, तो मैं आसानी से सबसे पहले उतर चुका था। अब यहाँ पर मेरे को एक बंदा दिखा यार जो जिसको मैं देख रहा था, लेकिन ये पता नहीं किधर तो चला गया था। अब इसको देखने का मैं काफ़ी ज़्यादा ट्राई किया लेकिन वो मेरे को कहीं पर दिखा ही नहीं भाई। लेकिन इसको हम अभी थोड़ा इग्नोर करेंगे यार, उसके पीछे ही नहीं चले जाएंगे क्योंकि अपने पास अभी शॉर्ट रेंज का गन नहीं है, वेस्ट है तो हमको दो लेवल का मिल ही गया। अब यहाँ पर सामने वाले घर में मेरे को ऊपर में एक बंदा दिखा जिसको मैंने एम सिक्सटी से ही उड़ा दिया, काफ़ी ज़्यादा बॉडी डैमेज किया यार एम सिक्सटी जो है, और ऊपर से मैं मारो करेक्टर लगा कर खेल रहा हूँ तो और ज़्यादा डैमेज जो है इंक्रीज़ हो जाता है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा बहुत तो लूट करना तो चाहता था लेकिन नीचे जाने से थोड़ा सा डर रहा था मैं। यहाँ पर वो बंदा ऊपर ही आ गया भाई, ये देख सकते हो। अब ये मेरा डेली मिशन वाला मैच था इसलिए मेरे को थोड़ा बहुत दिक्कत हो रहा था खेलने में। और एक बार आप ऊपर से मेरा पिंग पे नज़र डालो भाई, पाँच छः सौ का चल रहा था, बंदा मर ही नहीं रहा था। वो तो अच्छा हुआ कि मैं जैसे तैसे करके बच गया, नहीं तो हंड्रेड प्लस मेरा माइनस लगना थी इस टाइम पे, मतलब बहुत ज़्यादा गंदा माइनस लगता है। तो इधर मैं थोड़ा बहुत लूट वगैरह कर रहा था यार, मेरे को एम फोर वन जेड कहीं पर भी नहीं मिल रहा था। मैं काफ़ी देर तक लूट कर रहा था, तभी मेरे को सामने में एक बंदा आता हुआ दिख गया यार, जिसको मैंने एम पी फाइव से बॉडी बॉडी से बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था। अब इसके हेड पे एम लेकर मैं मारना चाहता था लेकिन उसने वाल लगा लिया भाई। ये मेरे पास हैंड कैनन था, दो एल मतलब एमओ था, तो दोनों को मैंने झट झट से मतलब छोड़ दिया जल्दी जल्दी से। तो फिर ये बंदा ख़त्म हो गया बेचारा, और इसी के साथ मेरा तीन किलो गया था। अब मेरे पास ये एस एम जी एमओ नहीं था तो मैंने शॉर्ट गन एमओ उठा लिया था, मतलब शॉर्ट गन उठा लिया था जो दो गोली वाला आता है वो। अब मेरे को काफ़ी देर से मैं ढूंढा यार, मेरे को एम फोर वन जेड कहीं पर भी नहीं मिल रहा था, पता नहीं ये ब्लू जोन है कि क्या है, एम फोर वन जेड नहीं मिला भाई। तो यहाँ से मैं कार नाइन्टी एट उठा लिया। अब मैं सोच रहा था डबल कार नाइन्टी एट चलाने का, एक और मेरे को एक जगह पर दिखा था इसलिए मैंने ये वाला उठा लिया।
अब इस टाइम पे मेरे को सामने में एक बंदा दिखा यार, इसको एक शॉट मारा, दो शॉट मारा, ये बंदा देखो कितना लेट में मरा यार। मेरा पिंग देख सकते हो पाँच छः सौ का वापस से चला गया था वो, मतलब दो शॉट मारने के बाद वो बंदा मेरे को फायर भी किया, उसके बाद वो जाके वो बंदा मरा। मतलब अब क्या बोलूँ यार, बहुत लेट में मरा वो वाला बंदा। तो उधर से मैंने डबल कार 98 जो है वो उठा लिया था और लूट वगैरह किया। अब उधर मेरे को कोई भी बंदा नहीं मिला यार, आराम से मैंने चार किल निकाल लिया था ब्लू जोन में। अब मैं गाड़ी लेकर जोन में जाने वाला था। अब इस टाइम पे मेरे पास डबल कार 98 है, तो मैं ट्राई करूंगा मैं लॉन्ग रेंज से ही फाइट लूँ, क्योंकि शॉर्ट रेंज में फिर दिक्कत जाएगा बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर मेरे को एक बंदा दिखा यार गाड़ी जा, में जाता हुआ, तो इसको मैंने दो तीन शॉट मारा तो ये बंदा किल हो गया। मैं ऐसे ही मेरे को लग रहा था उसके पास मिसा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, फिर भी मैंने गाड़ी से उतर कर उस पर फायर कर दिया था। अगर वो मेरे पर फायर करने लगता तो फिर मैं वाल लगा लेती या फिर वापस से गाड़ी पकड़ लेता, लेकिन एक बार ट्राई किया, अगर उसके पास मिसा नहीं होगा तो मेरे को फ्री फ्री का किल मिल जाएगा, इसलिए मैं गाड़ी से उतर कर उसको मारा। अब मेरे को मिनी यूजी चाहिए था यार, लेकिन मेरे को वो मिल ही नहीं रहा था। इस वाले बंदे को लूटा, लेकिन उसके पास भी मेरे को नहीं मिला। अब यहाँ पर राइट साइड में फाइट चल रहा था यार। अब जोन तो ये फर्स्ट सेकंड जोन ही है, तो जोन ज़्यादा काटेगा नहीं, इसलिए मैं जोन के बाहर भी फाइट ले सकता हूँ। ऊपर से मेरे पास के करेक्टर है तो वो मेरे पे एडवांटेज है समझ लो। अब एक बंदा को एक शॉट दिया और दूसरे वाले बंदे को भी एक शॉट दिया, दोनों का किल मेरे को मिल गया है यार। मतलब फ्री फ्री का मेरे को किल मिल गया। वो बात अलग है मेरा डैमेज उतना ज़्यादा नहीं हो पाया जितना कि होना चाहिए था, लेकिन फ्री फ्री का दो किल मेरे को मिल गया इस टाइम पे समझ लो। अब सामने ऊपर वाले वाल पे एक बंदा था यार, उस पर मैंने दो शॉट मारा कार 98 का, लेकिन फिर वो बंदा नीचे भी वाल लगा लिया। उसके पैरों पे मारा था मैं, लेकिन वो नीचे भी वाल लगा लिया, तो फिर वो बंदा बच गया समझ लो। अभी उसको तो जोन में आना ही आना है, तो इधर मैं आगे की ओर आ गया उससे, और यहाँ से उसको हम मारने का ट्राई करेंगे। वो बंदा पता नहीं किसको मार रहा है यार। तो यहाँ पर देखो वो सामने मेरे को दिख गया, जिसको मैंने दो शॉट मारा, लेकिन मेरा तीसरा शॉट इसको नहीं लगा यार, और फाइनली ये एलिमिनेट हो गया। शायद ये लड़की थी यार, मिस लिली नाम था, एलिमिनेट होगी। आप हमेशा किल पेड पे इस टाइम पे ध्यान दो, मतलब जब भी जोन के बाहर में कोई बंदा है या फिर मैं तो हमेशा मैं सजेस्ट करूंगा हमेशा आप किल पेड पे ध्यान देकर खेला करो। मतलब बहुत चीज़ देखने को मिलता है यार, हैकर आया रहता है तो वो भी आप पता लगा सकते हो किल पेड पे अगर ध्यान देकर खेल रहे होंगे तो। मैं तो हमेशा किल पेड पे ही ध्यान देकर खेलता हूँ, तभी वो बंदा एलिमिनेट हो गया, इसलिए मेरे को पता चल गया। तो यहाँ पर देखो एक बंदा आ रहा था भाई, ये गाड़ी में मतलब ये शायद तक इसके पास मीसा नहीं था, फिर भी ये ऐसा गाड़ी चला रहे हो भाई, मरोगे ही मरोगे ना। तो इसको भी मैंने उड़ा दिया। अब इसको उड़ाने के बाद मेरा टोटल आठ किल हो चुका था, लेकिन अभी मेरे को कम से कम दो किल से तीन किल और करना पड़ेगा यार, तब जाकर मेरे को पूरा प्लस मिल पाएगा। कम से कम दो किल तो करना ही करना है, और ऊपर से ये मेरा डेली मिशन वाला मैच है तो फिर अच्छा से पूरा प्लस मिलेगा तभी मज़ा आएगा। तो इसके पास से भी मेरे को यूजी नहीं मिला यार, मैं यूजी ढूंढ रहा था, लेकिन इसके पास काफ़ी ज़्यादा वाल था तो वो सब मैंने उठा लिया था इस टाइम पर।
अब यहाँ पर देखो सामने में मेरे को एक और बंदा दिख गया भाई, जिसको एक शॉट मारा, दो शॉट मारा, फिर बंदा खत्म। मतलब मारो करेक्टर लगाया हूँ तो थोड़ा ज़्यादा डैमेज दे रहा है कार 98 जो है वो लॉन्ग रेंज में, तो दो शॉट में बंदे ख़त्म हो जा रहे हैं। कोई कोई तीन शॉट मार रहा हो फिर भी ख़त्म नहीं हो रहा है यार। तो यहाँ पर एक मल्टी विंडो में मेरे को एक बंदा दिखा जिसको मैंने बस एक शॉट पचहत्तर का ही मारा, बाकी वो तो उसके बाद कवर में चला गया था। तो अभी मेरा टोटल नौ किल हो चुका था और मेरे को छोड़कर अभी भी चार बंदे अलाइव है यार। अब ये बंदे कहाँ कहाँ पर है उनका लोकेशन मेरे को इस टाइम पे बिल्कुल भी नहीं पता है। तो इसको भी मैं थोड़ा बहुत लूट कर रहा था, मिनी यूजी मैं ढूंढ रहा था यार, तो इसके पास भी मेरे को वो गन नहीं मिला, यूजी जो है वो। ये वाला बंदा भी कार 98 जेड ही चला रहा था यार। अब यहाँ पर देखो छोटा सा जोन हो गया, तो इस टाइम पे आप क्या करो, सबसे पहले तो आप जोन के बाहर से देखो बंदे तो नहीं आ रहे, क्योंकि अगर आप पहले जोन में चले जाओगे ना तो फर्स्ट जो लास्ट जोन होता है ना, जैसा कि ये इतना छोटा सा जोन हो गया, तो स्टार्टिंग में मतलब सबसे पहले आप जोन में मत जाओ, जोन के साथ साथ ही जोन में जाओ, क्योंकि हो सकता है जोन के बाहर से कोई बंदा आएगा और अगर आप पहले से जोन में चले जाओगे तो फिर पीछे से कोई बंदा आपको मार सकता है। तो सबसे पहले तो आप अपना पीछे एक बार क्लियर कर लो, देन आप फिर जोन में जाना स्टार्ट करो। तो यहाँ पर मल्टी विंडो में अभी भी एक बंदा है जो जिसको मैं मार रहा था, अब यहाँ पर उसको भी जोन में आना है। अब इधर भी मैं ध्यान दे रहा हूँ यार, क्योंकि इधर से भी बंदे आने का चांस है। तो यहाँ पर मेरे को एक बंदा दिख गया जिसको मैंने दो शॉट मारा, फिर बंदा ख़त्म। अब यहाँ पर भी मेरे को एक बंदा दिख गया जिसको मैंने दो शॉट मारा, फिर ये वाला भी बंदा ख़त्म। तो इसी के साथ अभी मेरा ग्यारह किल हो चुका था। अब वो मल्टी विंडो वाला बंदा देखो ये इधर आ चुका था। इस टाइम पे मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आप सोलो खेल रहे हो तो सभी तरफ से आप ध्यान देकर खेलो यार। देखो मल्टी विंडो में एक बंदा था, ये बात मेरे को पहले से ही पता था, लेकिन मेरा ध्यान सिर्फ इस पे ही नहीं था भाई, पीछे भी मैं देख रहा था, जिसके चलते मेरे को दो किल और मिल गया। मतलब सभी तरफ आपको ध्यान देकर खेलना पड़ता है सोलो में, तब जाकर आपको अच्छा खासा किल भी मिलता है और सही से आप खेल भी सकते हो और लास्ट तक गेम को अपना लेकर भी जा सकते हो और बुइया भी निकाल सकते हो। मतलब सभी तरफ आपको ध्यान देकर खेलना है। तो यहाँ पर भी देखो एक बंदा जो है वो इधर है, जो जिस पे मैं नेड कर रहा हूँ, वो जो मल्टी विंडो वाला बंदा है वो मेरे पे डायरेक्ट रश ही कर रहा था, तो मैं थोड़ा पीछे आ गया था क्योंकि उसका इरादा मेरे को थोड़ा ठीक नहीं लग रहा था, इसलिए मैं नीचे आ गया। वो गंदा रश कर रहा था भाई मेरे पास, और यूजी भी नहीं था, और कार 98 एकदम ज़्यादा शॉर्ट रेंज में चलता भी नहीं है ठीक से, इसलिए मैं थोड़ा सा पीछे आ गया था। अब मेरा ध्यान जो तीसरा बंदा था उस पर भी था यार, तो हो सकता है वो राइट साइड में ही होगा, लेकिन ये बंदा फिर से मेरे पर रश किया, तो इसको मैंने दो शॉट मारा, फिर ये बंदा ख़त्म, और इसी के साथ मेरा बारह किल हो चुका था। अब इस टाइम पे बस एक लास्ट का बंदा और बचा यार, जो सामने में मेरे को दिख गया, इसको 122 का एक शॉट ही पड़ा भाई, दूसरा शॉट पड़ने से पहले वो बंदा कवर में चला गया था। अगर इसको दूसरा शॉट भी मेरा लग जाता मतलब उधर ही वो बंदा ख़त्म हो जाता, क्योंकि मेरा एक पहला शॉट 122 का उसको लगा था, मतलब दूसरा शॉट भी 100 के आसपास ही लगता, मतलब कि वो बंदा ख़त्म ही हो जाता, लेकिन उसका दूसरा शॉट मेरा लगा ही नहीं यार, उससे पहले वो कवर में चला गया था। अब थोड़ा सा हम रोटेशन मारेंगे ताकि इधर से उसका परफेक्ट व्यू मिल सके। तो इधर भी उसका दो शॉट मारा भाई, बंदा मरा नहीं। इधर वो बंदा झाड़ी बन गया था, लेकिन मैं एम करके मारा तो झाड़ी में भी आप मार सकते हो, स्नाइपर से तो काफ़ी ईजिली मार सकते हो। तो वो बंदा फिर ख़त्म ही हो गया, और इसी के साथ मेरे को शायद तक तेरह किल था यार मेरा, हाँ तेरह ही किल था आई थिंक। तो लास्ट में आपको जितना भी किल है देखने को मिल ही जाएगा, लेकिन मेरे को पूरा प्लस मिल जाएगा इतना मेरे को पता है। तो यहाँ पर मेरे को 72 का पूरा प्लस जो है वो मिल चुका था और ये डेली मिशन का मैच था इसलिए मेरे को 20 ज़्यादा प्लस मिले, नहीं तो फिर बावन का ही प्लस मिलता है। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।